तो नित्यारंद प्रभुजी भागवान भी जब भी आते हैं गौरांग महाप्रभु आए प्रिश्न भागवान आए जो भी आए वो एक ही उद्देशिक लिया वो उद्देशे आपके क्लियर हैं कितने उद्देशे हैं उनके तीन पहला धर्म की स्थापना दूसरा साधू कि तीसरा विनाश आया मैं क्यों बोल रहा हूं आपको गए एक्शुली क्या ये सारी चीज़े धर्म के लिए नहीं है आपका उत्तर गलत नहीं था सारी चीज़ धर्म के लिए प्रंदू अलग-अलग अवतारों में जैसे कि वरह अवतार में आये क्या किया है अरे आसुर करा विनाश आयदें उसमें धर्म किसता प्रट म खरी कैसे अ शुरक व्मारा जिसे काराणकी जो लोग धर्म करना चाहते थे सब्सक्राइब कर सके पंद्र डर्रम का प्रचार नहीं किया धर्ती माता जो कि भक्त है उनकी उनकी रक्षा करी जिससे कि और धर्ती पे भक्तों का जनम हो सके और भागवाद धाम वापिस क्योंकि ये प्रफ्वी लोग ये ये बेस्ट वो है जगा इस चक्कर से निकलने के लिए और मनुष्य योनी सबसे स्रेश्ट देवताओं से भी स्रेश्ट देवता तक इस योनी को जाने है ऐसे ही जब राम जी के रूप में आए राम जी लोग कहते हैं उनका आचरन सीखो आप एक आचरन नहीं कर सकते हैं राम जी का एक आचरन नहीं कर सकते हैं कर सकते हैं बताओं इतना बड़ा सामराज्य छोड़ सकते हैं बागे आचरन भाई भाई देखो कितना प्रेम था पिता की तरह प्रदू ये कोई नहीं बताता कि उनने तो राज्य छोड़ दिया था पिता की आग्या पिली आप छोड़ दो गए है यार कमाल के लोगों जो तुमें अच्छा लग तुमें है तुम करोगे नहीं वो जो राम जी के दूसरी भी कर रही बाते हैं भाई के साथ कैसा संबन है प्रभूछ राम जी की बात करते है राम जी ने तो पहले चीज़ दे बताई कि भाई अगर पिता का दिया हुआ वचन अगर वो निरत्थक हो जाएगा तो पिता जी को नर्क जाना पड़ेगा यह पुत्र का कारे है कि पिता का क्या करें नर्क से दूर करे उसको पुत्र पूतक नामक नर्ग से उद्धार करे ये है पुत्र का पहला काम तो वो जानते थे अगर मेरे पिता ने जो मेरी मा को वचन दिया उसको अगर मैं नहीं करता पुरा पिता जी अपने वचन पे फिर रहे थे पंदुनों ने अपने पिता जी के बचन को रखने के लिए क्या किया चले जाओगे बनवास कौन है आप में से जड़ा बताना प्रभू जी तो उस लीला में भी क्योंकि भगवान की तो हर लीला ही परफेक्ट होती है पंदु कई लिलाओं के अंदर वो कुछ चीज हो जागर करते हैं और कई लिलाओं में कुछ चीज हो जागर करते हैं अगर नहीं निकलते हैं वहाँ से तो इन भक्तों का उद्धार कैसे होता है अहिल्या कैसे उद्धार होता है इन भक्तों हैंजे दुष्ट का विनाश किया अपने भक्तों का उद्धार किया और बताया कि पिता जी अगर माने या ना माने तब भी तुम अपना कारे करो तो भी सोचा इस विचार धरत से पिता जी ने का नहीं नहीं मत जातू नहीं नहीं आपने वचन दे रख रहे तो आप कोगे इसको आप हमारे साथ कैसे लगा रहे हो पुत्र का कारे क्या है कि अपने माता पिता को जनम बृत्यों के चक्र से निकाले है ना पुत्र का कारे तो ये है आपने राम जी से क्या सीखोगे राम जी से ये सीखोगे कि पिता जी कुछ भी कहें, माता जी कुछ भी कहें क्योंकि उकम बुद्धी के हैं जानते नहीं न रख जाने की गती हो रही है मैं तो इनको तार के ही रहूंगा चौदा साल का बनवास ले रहा हूँ सही गलत है बताओ मैं जो बोल रहा हूँ बताईए ब्रभुजी यह रहा बताना करिए लोजिकली इसको बिस्परूव करिए रामायन को देखने का एक और तरीका भी तो है रामजी को देखने का तरीका कभी नहीं सोचा किसी नहीं से सोचते ही नहीं है क्योंकि भगवाने स्वेम क्या कह दिया भक्ति अमाम अभी जाना थी भक्ति मुझे जान सकता है